क्लासिफाइब फॉलोविंग एज एमोर्फोस और क्रिस्टलाइब सॉलिट्स पॉली यूरिथेन नेप्थलीन बंजुएक ऐसे केफिलॉन पॉटेसिन नाइट्रेट सेलफेन पॉली बिनाल क्लोराइब फाइबर ग्लास कॉपर तो यह जो हमारे पास मटेरियल हैं इनको में क्लासिफाइब करना है कि इन में से कौन हमारा क्रिस्टलाइब सॉलिट है कौन हमारा एमोर्फोस है तो देखो जरा जो हमारे क्रिस्टलाइब सॉलिट होते हैं तो क्रिस्टलाइब सॉलिट हम किसको बोलते हैं चिनकी जोमेट्रिक ऐसी हो रेगुलर हो ठीक है तो इन में ह क्रिस्टलाइन होते हैं तो एलिमेंट एंड कंपाउंड जो है वो क्रिस्टलाइन सॉलिड में आते हैं जबकि एमॉर्फस की बात करें कि है मॉर्फस मतलब की नॉन क्रिस्ट्लाइन ठीक है नॉन क्रिस्ट्लाइन जो हमारे सॉलिड्स है इन में आता है हमारा पॉलिमर्स और हमारा आता है मिक्स्चर जो हमारे पॉलिमर्स हैं तो पॉलिमर्स में क्या क्या आता है जो हमारा फाइबर्स होता है कर भूँकैं प्लास्टिकस अर्ज का यूद्वय अचuksiness거든 उस सब में क्या होता है कि वो फिक्स नहीं होता जबकी compound में element का composition जो है वो fix होता है । तो mixture में हमारा यहाँ पर glass आजाएगा तो बस अब ढूंडद लो जड़ा है in से कौन कौन से जो है only कौन से हमारे एमॉर्फास सॉलिट है जो भी हमारे पॉलीमर होते हैं ठीक है तो मुश्टली पॉलीमर के आगे यह पॉली प्रिफिक्स लगा होता है तो पॉली यूरिथन हमारा क्या हो गया पॉलीमर हो गया मतला हमारा यह क्या हो गया यह एमॉर्फास है ठीक है नेप्थली है ठीग है और टेफलॉन ये हमारा कैसा है पॉलीमर है पोतैसियम नाइट ट्रेट ये हमारा कैसा है कंपाउड है गी मारा क्या है ये हमारा एक पॉलीमर है तेक है теп ६ है गो एक जो हम कॉपि किताब पर जो प्लास्टिक कहा दाते वह सेलोफेन के लावकर वृ थम्याइब यूल्यक है इसका मतलब है यह पॉली मर है फाइबर ग्लास यह भी अवारा क्या आएगा नॉन किस्राइब में आज़ेंगा ठीए कॉपर एलिमेंट इसका मतलब है कि यह हमारा क्या होगा किस्ट्लाइन शॉरिट भुगर तो नेप्थ्रीन का अगर हम बोलें कि ये कंपोंड क्यों है क्योंकि इसका फॉर्मूला होता है ठीक है तो इसका फॉर्मूला देखो नेप्थ्रीन का क्या होता है यहां पर कारवन देखो वन टू फॉर फॉर फाइब शिख सेबन एक नाइट टैन कारवन है तो c10 हो गया और हाइट्रोसन देखो तो यहां पर वन टू फॉर फाइब सिक्स सेबन इठ हाइट्रोजन होगा तो तो जो भी हमाने compound होते हैं, element होते हैं, उनकी symbol होते हैं, इसका भी फॉर्मुला है, यह बेंजील की link है, और उसके उपर COOH जो लगा, तो बेंजील कैसे होते हैं, मत्यों, C6H5, COOH, यह फॉर्मुला होते हैं, पोटेसियल निट्रेट आप जानते हो, के नो थे, और copper C, तो जिनका symbol होता है, जिनका formula होता है, वो हमारे कैसे होते हैं, futibilidad दिश्टलायन। सॉल्ण में चैसे हैं, और जो हमारे polymer होते हैं, जो वह मिक्षर होते हैं, वो कैसे आते हैं, वो नॉन किस्टलाइन में आते हैं तो जिनको हमने रेड कलर से अंडर लाइन किया है वो हमारे एमॉर्फोस नॉन किस्टलाइन सॉलिट कहाएंगे और जिनको हमने गीन कलर से अंडर लाइन किया है वो हमारे कैसे होंगे वो किस्ट लाइन होंगे तो बस किस्ट लाइन में one two three and four यह किस्ट लाइन है और बाकी amorphous है